Good morning class eighth class eighth आज हम आपका सब्जेक्ट हिंदी पढ़ेंगे और ये हमारे हिंदी की हिंदी का पार्ट नंबर छः है, जिसका नाम है काबुली वाला। और ये पार्ट नंबर छः की हमारी वीडियो नंबर थर्ड है। स्टूडेंट फ़र्स्ट और सेकंड वीडियो में आपने इसके, इसमें कौन कौन से किरदार है उसके बारे में पढ़ा। इसमें एक छोटी सी लड़की होती है, मिनी, जो बहुत ही ज़्यादा बोलती है। साथ ही एक रहमत नाम का व्यक्ति होता है जो काबुली वाला होता है, काबुल वाली जगह पर रहता है और इनके शहर में सामान बेचने आता है। और एक इसमें है लेखक जो मिनी के पिताजी हैं। तो इसमें लेखक मिनी और काबुली वाली की दोस्ती के बारे में बता रहे हैं कि किस प्रकार उन दोनों के बीच में दोस्ती होती है और वो दोनों एक अच्छे मित्र बन जाते हैं। और मिनी के स्वार्थ में क्या आ, मिनी का जो मिनी का जो स्वभाव होता है वो वो होता है कि वो किसी भी बात का मतलब ना जाने बिना भी उत्तर देना जानती है, वो बिल्कुल भी चुप नहीं रहती। तो स्टूडेंट हम आगे का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे अपनी थर्ड वीडियो में। तो हम पढ़ते हैं, एक दिन सवेरे मैं अपने छोटे कमरे में बैठा हुआ था, तभी सड़क पर एक बड़ा भारी हल्ला सा सुनाई दिया। क्या हुआ कि लेखक अपने घर में बैठे हुए थे और तभी उन्होंने क्या देखा कि सड़क पर एक बहुत भारी हल्ला हो रहा है। देखा कि मैंने अपनी रहमत को दो रह, देखा कि मैंने अपनी रहमत को दो सिपाहियों ने बाँध लिए जा रहे हैं। दो पुलिस के सिपाही हैं जो क्या कर रहे हैं, रहमत को बाँध कर कहीं ले जा रहे हैं। उसके पीछे बहुत से लड़कों का झुंड चला आ रहा था। उसके पीछे क्या था, बहुत से लड़के चले आ रहे थे। रहमत के कुर्ते पर खून के दाग हैं और एक सिपाही के हाथ खून से सना हुआ छुरा। उन्होंने क्या देखा कि उसके हाथ जो है उसके कुर्ते पर, रहमत के कुर्ते पर खून लगा है और सिपाही ने खून से सना हुआ छुरा अपने हाथ में पकड़ा हुआ है। मैंने दरवाजे के बाहर निकालकर सिपाही को रोक लिया। लेखक ने क्या करा, अपने घर से बाहर निकलकर सिपाही को रोक लिया। क्या बात है, कुछ सिपाही जी कुछ रहमत के मुँह से सुना कि हमारे पड़ोस में रहने वाला एक व्यक्ति ने रहमत से एक चादर खरीदी थी। उन्हें क्या पता चलता है कि उनके पड़ोस में रहने वाले एक व्यक्ति ने रहमत से चादर खरीदी थी। उसके कुछ रुपए उसकी तरफ़ बाकी थे जिन्हें वह देने से नाट गया। मतलब कि जो उसने जो व्यक्ति था उसने जो रहमत से चादर खरीदी उसके पास उसके कुछ पैसे थे। जब रहमत ने अपने पैसे मांगे तो वो व्यक्ति अपने उनके पैसे देने से नाट गया। बस इसी बात पर दोनों के दोनों में बात बढ़ गई और रहमत ने छुरा निकालकर भोंक दिया। रहमत ने क्या काम करा, उसको उसके पेट में छुरा भोंक दिया।
रहमत उस झूठे बेईमान आदमी के लिए तरह तरह की गालियाँ सुना रहा था। रहमत क्या कर रहा था? उस व्यक्ति को बहुत सारी गालियाँ दे रहा था। काबुली वाला, ओ काबुली वाला, पुकारती हुई मुनि घर, मिनी घर से बाहर आ गई। उसने देखा कि काबुली वाला है तो वो ज़ोर जो काबुली वाला काबुली वाला चिल्लाते हुए अपने घर से बाहर निकल आई। रहमत का चेहरा क्षण भर में ही प्रफुल्ला हो उठा, प्रफुल्ला हो उठा। जो उसका चेहरा, उसके कंधे पर झोली नहीं थी। मिनी के आने के साथ ही उसने पूछा, तुम ससुराल जाओगे? मतलब कि जैसे मिनी उसके सामने आई, काबुली वाले के सामने, रहमत के सामने, उसने तुरंत आते ही क्या पूछा कि तुम ससुराल जाओगे? रहमत ने हंसकर कहा हाँ वहीं तो जा रहा हूँ। रहमत ने क्या बोला हंसकर मिनी से कि हाँ मैं ससुराल ही तो जा रहा हूँ। ससुर को मारता पर क्या करूँ, हाथ बंधे हुए हैं। उसने क्या बोला कि ससुर को मारता पर मेरे हाथ बंधे हुए हैं। छुरा चलाने के अपराध में रहमत को कई साल की सजा हो गई। मतलब कि क्या हुआ, वो अपराधी था तो उसे कई साल की सजा हो गई। काबुली का ख्याल धीरे धीरे मन से बिल्कुल उतर गया। लेखक कह रहे जो काबुली वाला था, रहमत था, जो उसका ख्याल था, उसकी जो जानकारी थी वो धीरे धीरे मन से उतर गई। मिनी की भी जैसे जैसे उम्र बढ़ने लगी वैसे वैसे सखा के बदा बदलने एक ही एक के बाद एक उसकी सखियाँ जुटने लगी। क्या हुआ, जैसे जैसे वो बड़ी होती गई उसके और फ्रेंडें बनती गई। और तो क्या अब वह अपने बापूजी के कमरे में भी नहीं दिखाई देती थी। मतलब कि वो अपने पिताजी के कमरे में भी नहीं जाती थी। मेरा तो एक तरह से उसके साथ संबंध ही छूट गया। वो क्या बोल रहे हैं कि एक तरीके से मेरे से ही उसका संबंध ही छूट गया। कितने साल बीत गए, मतलब कि बहुत साल बीत गए थे। हमारे घर में आज अंधेरे अंधेरे से ही शहनाई बज रही है। मतलब कि क्या बोल रहे हैं, अंधेरे से मतलब कि बिल्कुल सुबह से ही उनके घर में जो थी शहनाई बज रही थी। मेरी मिनी का आज विवाह है। लेखक बता रहे कि जो उनकी बेटी थी वो पाँच साल की, उसका आज विवाह है। सवेरे से बड़ा भारी झमेला है। हर वक्त लोगों का आना जाना जारी है। उनके घर में क्या था, उनकी बेटी मिनी की शादी थी और लोग आ जा रहे थे। आँगन में बाँस बांधकर मंडप सजाया जा रहा है। उनके घर का जो आँगन है वहाँ पर क्या हो रहा है, बाँस बांधकर मंडप को सजा रहे हैं। हर एक कमरे और बराम बरामदे में झाड़ लटकाए जा रहे हैं और उसकी टन टन की आवाज़ें मेरे कमरे में आ रही हैं। मतलब कि उनके घर में जो है झा झाड़ लटकाए जा रहे हैं, मतलब कि सजावट का सामान उनके घर में लगाया जा रहा है और उसकी टन टन की जो आवाज़ है वो लेखक के कमरे तक आ रही है।
मैंने अपने लिखने पढ़ने के कमरे में बैठा हुआ हिसाब लिख रहा था। लेखक क्या कर रहे थे? अपने कमरे में बैठकर हिसाब लिख रहे थे। इतने में रहमत आया और सलाम कर कर खड़ा हो गया। क्या हुआ? उन जो वो रहमत था KABULIWALA, जिसको जेल हो गई थी, अब वो जेल से छूटकर उनके पास आया। पहले तो मैंने उसे पहचान ही नहीं सका। जो KABULIWALA था, रहमत था, उसको जो लेखक थे वो पहचान नहीं पाए। उसके पास ना तो झोली थी, ना वैसे लंबे लंबे बाल और ना चेहरे पर पहले जैसा तेज ही था। वो क्या कहता है कि जो KABULIWALA था, जिस जैसे उसके पहले उसकी शक्ल होती थी, उसके चेहरे पर तेज होता था या उसके पास झोली होती थी, अब ऐसा कुछ भी नहीं था, जिसके कारण लेखक उसे नहीं पहचान पाए। अंत में उसकी मुस्कुराहट देखकर पहचान सका कि यह रहमत है। उसकी मुस्कान देखकर लेखक ने क्या काम करा? लेखक ने उसे पहचान लिया कि ये तो रहमत है। मैंने पूछा, क्यों रहमत कब आए? उसने कहा, कल शाम जेल से छूटा हूँ। लेखक ने पूछा रहमत से कि तुम कब आए? तो उसने उत्तर दिया कि मैं कल शाम ही जेल से छूटा हूँ। सुनते ही उसके शब्द मेरे कानों में खट से बज उठे। किसी खूनी को मैंने कभी आंखों से नहीं देखा था। उसे देखकर मेरा सारा मन एकाएक सिकुड़ सा गया। उसने क्या बोला कि मैंने पहले किसी खूनी को नहीं देखा था और उसके मन में उसको देखते ही क्या हुआ, एक झिझक हो गई। मेरी ये इच्छा होने लगी कि आज इस शुभ दिन, आज इस शुभ दिन में यह आदमी कहाँ से चले आए, चला जाए तो अच्छा हो। वो बोले कि हमारे घर में शुभ दिन है और हमारे घर में खूनी आ गया है, अगर ये चला जाए तो अच्छा हो। तो स्टूडेंट ये थी हमारी थर्ड वीडियो। आगे का चैप्टर हम अपना कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो स्टूडेंट ये आपकी वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है।